नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी लोग देख रहे होंगे कि ये सभी क्लासें आपकी UPSC और स्टेट PCS प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं। और जब मैं स्टेट PCS कहता हूं तो इसमें सभी स्टेट के जो भी एग्जाम PCS होते हैं ना, वो सभी कवर हो जाते हैं। फिर चाहे आपका यूपी PCS हो, बिहार PCS हो, राजस्थान PCS हो, छत्तीसगढ़ PCS हो, या फिर आप देखिए mppsc हो आपका। देखिए सीधी सी बात यह है कि आप लोग सिविल सर्विस का प्रीलिम्स देख लीजिए या स्टेट PCS प्रीलिम्स देख लीजिए, इसमें आपने देखा होगा कि आपका इतिहास से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आपके संविधान से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, भूगोल से भी आते हैं, आपकी इकोनॉमी अर्थव्यवस्था से भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस आते हैं, या फिर आपने देखा होगा विज्ञान से भी क्वेश्चंस आते हैं। तो इन सभी सब्जेक्टों को हम लोग विस्तार से कवर करेंगे। और मेरा ऐसा मानना है कि देखिए इसमें क्या रहेगा कि आप लोगों को प्रीलिम्स में तो फायदा देंगे ही ये सभी क्लासें, आपको साथ में क्या होगा, आप लोगों को साथ में मुख्य परीक्षा के लिए बेस भी मजबूत हो जाएगा। और जब आप लोग मुख्य परीक्षा की तैयारी करेंगे तो उस समय आप लोगों को मालूम चलेगा कि आप कहाँ पहुँच चुके हैं, बहुत ज़्यादा फायदा आप लोगों को मिलेगा। और अगर आप लोगों के पास टाइम है तो आप लोग NCERT को ज़रूर पढ़ लें। क्या कर लें, ज़रूर कवर कर लें, 2 से 3 बार आप लोग आराम से पढ़ लीजिए। उससे क्या रहता है कि काफ़ी हद तक आपका बेस मजबूत हो जाता है। और पिछली क्लास में, क्लासों में आपने देखा होगा कि आपने प्राचीन भारत का इतिहास कवर किया हुआ है, हम लोगों ने एक एक क्लास को कवर किया हुआ है और बड़े विस्तार से कवर किया हुआ है। मुझे लगता है कि 1 से 2 बार आप लोग उन क्लासों को देखेंगे तो आपकी सभी एग्जाम में अगर इतिहास से क्वेश्चंस आते हैं प्राचीन भारत के तो आप आसानी से उनके आंसर दे पाएंगे। आज हम लोग बात करेंगे आखिर मध्यकालीन भारत में हमें पढ़ना क्या-क्या है। और आपको बता दूं इसके लिए एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, इसका नाम है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। इसी में आपकी सभी क्लासें डली रहेगी। इसमें हम लोग सबसे पहले तो मध्यकालीन भारत के जो अध्ययन के स्रोत हैं, जिससे हम लोग मध्यकालीन भारत के बारे में बात करते हैं, जानते हैं समय के बारे में, उस पर बात कर लेंगे हम लोग। उसके बाद आप देखेंगे दूसरी क्लास में हम लोग भारत में इस्लाम का आगमन किस तरह से हुआ उसे भी कवर करेंगे। और फिर हम लोग दिल्ली सल्तनत के बारे में बात करेंगे। और आप लोग उठा के देखिए कोई भी एग्जाम, वैसे भी आप लोगों को देखिए जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके कम से कम 5 से 6 साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के आप लोगों को उसे अच्छे से पढ़ लेना चाहिए, मूल्यांकन करना चाहिए और देखना चाहिए कि आखिर कहाँ से कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, कौन सा सब्जेक्ट आपके लिए महत्वपूर्ण है और उस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, कौन से टॉपिक से बार-बार क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। ठीक है, और फिर हम लोग सल्तनत, दिल्ली सल्तनत के बारे में बात करेंगे और सल्तनत कालीन जो राजनीतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक व्यवस्था थी उस पर हम लोग बात कर लेंगे। और फिर आप देखिए, आप सभी जानते हैं कि दिल्ली सल्तनत से आपकी मुख्य परीक्षा में भी क्वेश्चन लिखने के लिए आते रहते हैं। फिर हम लोग पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दियों के धार्मिक आंदोलन पढ़ेंगे, जो पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में जो धार्मिक आंदोलन हुए उन पर भी एक सामान्य जानकारी देख लेंगे। फिर हम लोग क्षेत्रीय राजवंशों का उदय होता है तो क्षेत्रीय राजवंशों के बारे में एक ओवरव्यू ले लेंगे। फिर आपकी मुगल साम्राज्य के बारे में पढ़ेंगे और मुगलों की राजनीतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक व्यवस्था क्या रही है उसे भी हम लोग देख लेंगे। मराठा मराठा साम्राज्य एवं शिवाजी के बारे में बात करेंगे और फिर हम लोग मध्यकालीन भारत तिथि देख लेंगे। और एक बात और आपको बता देता हूँ, देखिए कई लोगों का ये भी पूछना है कि क्या वनडे एग्जाम में भी ये क्लासें फ़ायदेमंद होंगे, जैसे SSC, bank, railway हो गया, तो इनके लिए भी आपकी काफ़ी, अगर आपके पास टाइम है तो आप लोग ज़रूर पढ़िएगा। अगर आप लोग, मुझे लगता है कि इन क्लासों को कवर करते हैं फिर तो आपकी परीक्षा में कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है, क्योंकि आप देखेंगे बहुत विस्तार से पढ़ रहे होते हैं आप लोग। तो इन सभी हमें टॉपिक को कवर करना है। और अगली क्लास में हम लोग सबसे पहले मध्यकालीन भारत के जो अध्ययन के स्रोत हैं, जिससे हम लोग इस समय के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं, उस पर हम लोग एक ओवरव्यू लेंगे, ठीक है।